प्रोजेक्ट 596 जिसके अंदर भारत प्रयोग करती है reconnaissance aircrafts, drones, earth observation satellites, radar imaging, optical imaging और इसके साथ साथ स्पाई सैटेलाइट्स। क्या आपने कभी प्रोजेक्ट 596 के बारे में सुना है? भारत की एक ऐसी इंटेलिजेंस एजेंसी है जो उन्नीस में बनी थी, जिसका नाम है Aviation Research Centre ARC, जो कि प्लेस की गई है research and analysis wing R&AW के अंदर। ये आज की डेट में इमेजरी इंटेलिजेंस गैदर करती है raw के लिए। दोस्तों, ये एक ऐसी स्पेशलाइज्ड एजेंसी है जिसको भारत और चीन के उन्नीस सौ बासठ की झड़प के बाद बनाने की आवश्यकता हुई, ताकि हम चीन के उन सारे गतिविधियों के ऊपर नज़र रख पाएं कि चीन किस प्रकार से अपनी मिलिट्री की मोबिलाइजेशन कर रहा है और ये मोबिलाइजेशन के कारण आज की डेट में भारत की सुरक्षा के ऊपर किस प्रकार की आंच आने की संभावना है। 2020 में ऐसा माना जाता है कि चीन की सेना के अंदर के लगभग एक लाख ट्रूप्स जिंजियांग प्रोविंस में कशगर के पास एक मिलिट्री एक्सरसाइज कर रहे थे और उस एक लाख ट्रूप्स की मूवमेंट जब जिंजियांग से ख़त्म हुई तो वो जब नीचे की ओर आने लगे, इसके बारे में इंफॉर्मेशन उस समय रिसर्च एंड एनालिसिस विंग में सबसे पहले Aviation Research Centre को मालूम चली और वो भी पता चली लक्ष्य वन ड्रोन्स के थ्रू। जी हाँ, Lakshya one drones DRDO defence research and development organisation और एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी, इन दोनों ने मिलकर बनाए हैं। आज की डेट में तेईस लक्ष्य वन ड्रोन्स जो हैं एआरसी उनका प्रयोग करती है और ये वो ड्रोन्स हैं जो लगभग सात फुट लंबे 700 किलोग्राम भारी ड्रोन्स हैं। टर्बोजेट टेक्नोलॉजी के साथ ये चलते हैं और इन्होंने हमें बताया कि आने वाले समय में चीन जो है वो भारत के लद्दाख की बाउंड्री के बहुत पास ही घूमता हुआ जा रहा है और जो उसके बाद लद्दाख के अंदर हिंसा हुई, जो मूनलाइट मसैकर हुआ, वो सारा देश जानता है और सारी दुनिया जानती है। लेकिन दोस्तों, Aviation Research Centre जो इमेजरी इंटेलिजेंस करती है, अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट्स और साथ ही में स्पाई सैटेलाइट से लेकर रिकनाइसेंस सैटेलाइट्स के साथ आज की डेट में भारत की सुरक्षा के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण उसका कंपोनेंट है। इसके चार बेसेस हैं। एक तो सबसे पहला बेस कटक में है, दूसरा इसका सहारनपुर के पास है, तीसरा इसका एक बेस आज की डेट में आसाम में है और चौथा तजिकिस्तान में है। जी हाँ, Aviation Research Centre का एक बेस तजिकिस्तान में उस बॉर्डरों के पास भी है जहां से चीन और पाकिस्तान के ऊपर भी एक गहरी नज़र रखी जाती है।
दोस्तों, इसके साथ साथ हाल ही में 2012 की ये बात है कि नरेश चंद्र कमेटी ने एडवोकेट किया था कि जो Aviation Research Centre है उसका डिसोल्यूशन किया जाए। उन्होंने ये बात इसलिए बोली कि इसका डिसोल्यूशन किया जाए क्योंकि एक ऐसी मानने की बात आई कि NTRO के ऑब्जेक्टिव, इंडियन एयरफोर्स के ऑब्जेक्टिव, डिफेंस इंटेलिजेंस के ऑब्जेक्टिव, एआरसी के ऑब्जेक्टिव काफ़ी सारे ओवरलैप कर रहे हैं। 2015 में national security adviser ajit doval के पास ये प्रपोजल भी गया और ये बात बोली गई कि आप जो है Aviation Research Centre को डिसॉल्व करके इंडियन एयरफोर्स के साथ और NTRO के साथ उसको मर्ज कर दीजिए। लेकिन इसके खिलाफ भी एक मुहिम चली और बोला गया कि ये भारत की सुरक्षा के लिए एक बड़ी महत्वपूर्ण संस्था है। और इस कॉन्टेक्स्ट में 2015 में ajit doval के तहत ये डिसीजन लिया गया कि एआरसी, जिसको आज की डेट में एयर हम लोग कहते हैं कि raw का एक कोवर्ट एयरफोर्स या एयर यूनिट है, वो एक टेक्निकल विंग बनाकर raw के अंदर आज तक है। तो ये याद रखिएगा कि सैटेलाइट इमेजरी के लिए हमारे पास जो संस्था है उसका नाम है Aviation Research Centre, और Aviation Research Centre को covert air unit of raw भी कहा जाता है। धन्यवाद। दोस्तों, ज्वाइन करिए अनअकैडमी। अभी आपको 50% का डिस्काउंट जो है ये मिल रहा है। ये सब्सक्रिप्शन 27 जुलाई तक ही है। PAVIS कोड प्रयोग करिए और सब्सक्रिप्शन लीजिए, क्योंकि 31 जुलाई को जो है प्राइस हाइक भी हो रहा है, तो ये लास्ट मौका है। PAVIS कोड प्रयोग करके आप आरंभ बैच को भी ज्वाइन कर सकते हैं जो 27 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है। और ये सारे टॉप एजुकेटर्स हैं उसमें हमारे पास from history, economy, polity, geography, IR, security से सी सेट तक लेके, और साथ ही में करंट अफेयर की जो ये मैगजीन है इसको भी अब आप डाउनलोड कर सकते हैं PAVIS कोड के प्रयोग से, और साथ ही में इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। धन्यवाद।